नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करते हैं UKSSSC and UKPSC Cracker में। तो उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा जो नई वैकेंसी आपकी निकलने जा रही है, जो कि सहायक लेखाकार assistant accountant की ये वैकेंसी रहेगी, तो इसमें जो है अध्याचन आयोग के पास पहुंचे हैं, तो जिसमें कि यूके ट्रिपल एस सी द्वारा ये एग्ज़ाम कराया जाएगा assistant accountant की वैकेंसी। तो कितने अध्याचन अभी पहुंच चुके हैं और कितने और अध्याचन जो है आयोग के पास पहुंचेंगे, उसके बारे में हम बात करते हैं। तो इसमें जो है अलग-अलग विभागों में जो है पद रहेंगे, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं शिक्षा विभाग विभाग में जो है एक पद रहेगा जो कि सहायक लेखाकार का है और पदों की संख्या इसमें आपको एक देखने को मिलेगी। तो क्वालिफिकेशन एक बार आप देख लें, जिसमें कि विधि द्वारा जो आपका विश्वविद्यालय से वाणिज्य में जो है आपका स्नातक की उपाधि होनी चाहिए अथवा बीबीए होना चाहिए अथवा पोस्ट ग्रेजुएट इन अकाउंटेंसी तथा हिंदी टंकन में 4000 की डिप्रेशन प्रति घंटे की गति होनी चाहिए। तो क्वालिफिकेशन एक बार अगर हम जानें तो इसमें जो है आपका कॉमर्स होना चाहिए, ग्रेजुएट कॉमर्स से होना चाहिए, या फिर आपका बीबीए सब्जेक्ट जो है ग्रेजुएशन होना चाहिए, या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन में आपकी अकाउंटेंसी होनी चाहिए। साथ में देखिए टाइपिंग सभी की रहेगी, हिंदी टाइपिंग जो है इसमें मांगी गई है जो कि 4000 की डिप्रेशन के साथ मांगी गई है। इसके बाद नेक्स्ट पोस्ट भी आपकी सेम रहेगी, जिसमें कि 8 पोस्ट आपको देखने को मिलेगी। सहकारी समितियों में ये वैकेंसी रहने वाली है और सहायक लेखाकार की है। इसमें भी सेम आपका क्वालिफिकेशन रहेगी, जिसमें कि स्नातक मांगा गई है बीबीए से, या फिर आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए, या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन होना चाहिए आपका अकाउंटेंसी से। और साथ में जो है जो आपका टाइपिंग टेस्ट है वो सभी के लिए जो है रहेगा, ठीक है। हिंदी टाइप टंकन जो आपका हिंदी टाइपिंग टेस्ट है वो सभी के लिए जो है मैंडेटरी इसमें रहेगा। 4000 की डिप्रेशन की जो है स्पीड इसमें मांगी जाती है। इसके बाद तीसरी पोस्ट इसमें जो है पिटकुल में निकाली गई है। टोटल पोस्टें जो है इसमें 4 आपको देखने को मिलेगी। ये आपकी सहायक तृतीय लेखा की पोस्ट रहेगी। तो इसमें जो है आपके पास सर्टिफिकेट भी जो है मांगा जाएगा, जो कि कंप्यूटर का जो है सर्टिफिकेट रहेगा, ठीक है। तो कंप्यूटर कोर्स अगर आपने करा है तभी इस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। एक वर्ष का जो है इसमें सर्टिफिकेट भी जो है मांगा जाएगा। इसके बाद जो नेक्स्ट पोस्ट रहेगी सहायक लेखाकार की ही पोस्ट आपको देखने को मिलेगी, जिसमें कि आपका जो है ग्रेजुएशन होना चाहिए वाणिज्य से और बीबीए पोस्ट ग्रेजुएशन या फिर अकाउंटिंग, मतलब तीनों में से एक चीज़ आपकी होनी चाहिए। और इसमें हिंदी टंकन जो है 4000 की डिप्रेशन की मांगी गई है। इसके बाद नेक्स्ट पोस्ट आप देख सकते हैं मुख्य नगर एवं ग्राम नियोजन विभाग उत्तराखंड में जो है रहेगी। सहायक लेखाकार की पोस्ट है, तीन पद इसमें आपको देखने को मिलेंगे। तो इसमें भी सेम जो है क्वालिफिकेशन रहेगी, ग्रेजुएशन आपका वाणिज्य से होना चाहिए या फिर बीबीए होना चाहिए या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन होना चाहिए और हिंदी टाइपिंग जो है आनी चाहिए। देखिए काफ़ी लोगों को डाउट होगा कि हमें हिंदी टाइपिंग नहीं आती बिल्कुल भी, तो आप घबराएं नहीं। सबसे पहले आपका क्या होगा, रिटन एग्जाम रहेगा, उसके बाद आपका जो है टाइपिंग टेस्ट रहता है। तो इसके बीच में जो है काफ़ी समय मिलता है, मिनिमम तीन से लेके छः महीने तक का गैप रहता है, तो आप लोग आराम से हिंदी टाइपिंग के लिए जो है प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपका एग्ज़ाम रहेगा जो कि एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन पेपर रहता है, तो उसके बारे में भी हम जानेंगे कैसे क्वेश्चंस आपको देखेंगे और सिलेबस भी आपका अकाउंट से ही रिलेटेड होता है। तो सौ क्वेश्चंस आपको दिखेंगे एमसीक्यू बेस्ड। उसके बाद जब आप उसको क्वालिफाई कर लेंगे, इसके बाद ही आपका जो है टाइपिंग टेस्ट वगैरह होता है। तो लास्ट पोस्ट जो आपकी रहेगी ये आपकी मुख्यालय कारागार जो आपका जेल विभाग रहता है, इसमें निकाली गई है प्रशासन एवं सुधार सेवा विभाग के अंतर्गत। तो इसमें जो है छः पोस्टें रहेंगी सहायक लेखाकार की। तो इसमें भी देखिए क्वालिफिकेशन सभी में सेम आपको मिलेगी और हिंदी टाइपिंग तो सभी में जो है मांगी गई है। तो कुल मिला के अभी जो आयोग के पास अध्याचन पहुंचा है वो तेईस पदों का जो है अध्याचन पहुंचा है। तो ये जो आरटीआई के द्वारा जानकारी मिली है ये मई की आरटीआई है, ठीक है। तो मई, जून और जुलाई अभी चल रहा है, तो यहाँ पे अभी तेईस पदों का अध्याचन निकला है। तो मिनिमम आपके जो है तेईस पद निकल सकते हैं और अगर इसमें और विभागों द्वारा जो है दिया जाता है अध्याचन तो इसमें मैक्सिमम पचास से लेके सौ के करीब पद हो सकते हैं। तो अभी मोटा मोटा मान के चलें कि तेईस पद इसमें जो है अभी निकले हैं और बढ़ने की उम्मीद है तो पचास तक हो सकते हैं या फिर सौ तक हो सकते हैं अगर अध्याचन आयोग के पास पहुंचे। तो अभी तेईस तक जो है आपको नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा। नोटिफिकेशन की बात करें तो थोड़ा और इसमें समय लग सकता है, क्योंकि ऐसा होता है कि आयोग जो है थोड़ा इंतज़ार करता है कि कोई और जो है विभाग हमें अध्याचन दे दे, जिससे कि हम पद बढ़ा के एक साथ जो है वैकेंसियाँ निकाल दें। तो इसके बारे में भी मैं आपको अपडेट कर दूंगा, तो आप लोग चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और तैयारी ज़रूर करें। इसका सिलेबस पर हमने पहले ही वीडियो बनाया है, आप लोग देख सकते हैं। उसका लिंक आपको हम डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा देंगे कि किस तरीके का सिलेबस रहता है। अकाउंट्स के क्वेश्चंस आपको दिखेंगे, साथ में हिंदी जो है इसमें आती है, दो चीज़ें इसमें दिखेंगी, अकाउंट्स के क्वेश्चन और बीस नंबर की हिंदी आती है और सारे जो है इसमें अकाउंट्स के अलग अलग क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। सभी क्वेश्चंस एमसीक्यू बेस्ड रहते हैं हिंदी और इंग्लिश में, तो आप लोग अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर लें। इसकी वैकेंसी जो है दो हज़ार चौबीस में ही दिखेगी और नोटिफिकेशन आने की जो उम्मीद रहती है वो नवंबर तक रहेगी, ठीक है। नवंबर से पहले कभी भी इसका नोटिफिकेशन जो है रिलीज़ हो जाएगा। तो कोई भी लेटेस्ट अपडेट के लिए आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और देखिए एज की बात करूं तो इक्कीस से बयालीस वर्ष रहती है, सभी को पता है। अगर आपको कोई भी और डाउट है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हम आपको ज़रूर से रिप्लाई करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए Bye bye.